जय हिंद Study basera के नए वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे। बहुत दिनों बाद रुक रुक कर वीडियो आ रही है, इसके लिए आप लोगों से हाथ जोड़कर माफ़ी मांगता हूँ। कोशिश करता हूँ कंटिन्यू रहने के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ज़बरदस्त जोरदार सेशन। आज का जो पहला प्रश्न है, इसके बारे में कंप्लीट हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी लेंगे, इससे कनेक्टेड क्वेश्चंस भी सारा कुछ डिटेल हम लोग देखेंगे। तो पहला प्रश्न आप लोग इसके सामने है, उन्नीसवां राष्ट्रमंडल खेल का शुभंकर क्या था? तो उन्नीसवां राष्ट्रमंडल खेल कब हुआ था, कहाँ हुआ था, ये भी पहले जानकारी होनी चाहिए। तो पहले हम लोग इसका आंसर ही देख लेते हैं कि उन्नीसवां राष्ट्रमंडल खेल का शुभंकर क्या था। तो इसका जो सवाब जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, शेरा। उन्नीसवां राष्ट्रमंडल खेल का शुभंकर जो शेरा था। उन्नीसवां राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन 2010 ईस्वी में दिल्ली में, भारत के दिल्ली में आयोजन हुआ था, यानी कि भारत में आयोजन हुआ था। यहाँ देखिए कंप्लीट जानकारी, एक एक पॉइंट जो भी जरूरी है वो सारी जानकारियाँ यहाँ लिखी हुई है, आप यहाँ से नोट डाउन भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पढ़कर बता देता हूँ। जो 2010 में हुआ था राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन भारत के नई दिल्ली में, इसका उद्घाटन समारोह और समापन समारोह जो आयोजन दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में हुआ था। और इसी का उद्घाटन जो मैस्कॉट था, वो शुभंकर जो था, सेरा था। 2010 में जो भारत में हुआ था उसका शुभंकर सेरा था। 2014 में, 2010 के बाद चार, प्रत्येक चार साल के अंतराल पर राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन होता है। तो 2014 में जो बीसवां था ये उन्नीसवां था। तो बीसवां जो रा-, राष्ट्रमंडल खेल है, जिसे कि कॉमनवेल्थ गेम भी कहते हैं, तो स्कॉटलैंड के ग्लासगो शहर में हुआ था। उसके बाद चार साल बाद 2018 में जो इक्कीसवां होता है सीरीज का, तो ये कॉमनवेल्थ गेम ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट सिटी में हुआ था। फिर दो सौ बाईसवां जो कि इस वर्ष हुआ है आयोजन, इंग्लैंड के बर्मिंघम में, इंग्लैंड के बर्मिंघम में आयोजन हुआ था कॉमनवेल्थ गेम। तो इसका भी हम लोग देखेंगे, इसका मैस्कॉट क्या था, इसके बारे में कंप्लीट जानकारी हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे इसी वीडियो में। फिर 2026 में आयोजन कहाँ होगा, तो ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया में होगा, ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया शहर में आयोजित होगा। ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया, ये तेईसवां संस्करण होगा 2026 का। और ये 2022 में जो समापन हो गया है बर्मिंघम में, तो ये बाईसवां संस्करण था। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे देखते हैं। तो इसके पहले हम लोग देख लेते हैं 2022 के मैस्कॉट के बारे में जानकारी के पहले कि इसकी शुरुआत कब हुई थी। तो राष्ट्रमंडल खेल की शुरुआत जो है 1930 में कनाडा के हैमिल्टन में जो पहला आयोजन हुआ था 1930 में कनाडा के हैमिल्टन में हुआ था। और प्रथम राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन की जिम्मेवारी करने के लिए इसकी जिम्मेवारी दी गई थी कनाडा के एथलीट बॉबी रॉबिन्सन को। ये भी क्वेश्चन ध्यान में रखना है, नाम को क्वेश्चन किसी भी तरह से घुमाकर आ सकता है। आजकल इस तरह के प्रश्न बहुत ज़्यादा बन रहे हैं। तो ये दी गई थी बॉबी रॉबिन्सन को, जो कि कनाडा के एथलीट थे। और कॉमनवेल्थ गेम में मैस्कोट का शुरुआत कब हुई थी? एंट्री मैस्कोट शुभंकर की एंट्री कब हुई थी? तो इसकी एंट्री हुई थी 1978 में, 1978 में। और 1978 का जो आयोजन हुआ था राष्ट्रमंडल खेल, कहाँ आयोजन हुआ था? तो यह भी कनाडा में हुआ था। ये भी ध्यान में रखना है कि यानी कि पहला जो शुभंकर शुरुआत किया गया था वो कनाडा के राष्ट्रमंडल खेल से शुरू किया था 1978 में। ये भी ध्यान में रखना है। अब देखिए यहाँ से शुरू होता है दो हज़ार बाईस का। 2022 का जो मैस्कॉट है पेरी द बुल है, पेरी द बुल. इसकी जो डिजाइन की जो रचना की है एक 10 साल की बच्ची है, इसका नाम है एमा लू। इसका इस मैस्कॉट को डिजाइन किया पेरी द बुल. इसे इमेज के माध्यम से हम लोग समझेंगे। चलिए ये देखिए, ये है पेरी द बुल, ये बुल का फोटो है, आप लोग देख रहे हैं। इसमें षटकोण आकृति की हेक्सागोन बनी हुई है, तो ये भी ध्यान में रखना किस तरह की आकृति बनी हुई है। तो ये षटकोण है यानी कि हेक्सागोन बना हुआ है, ये भी ध्यान में रखना है। और इसके बनाने वाली है देखिए ये, ये है एमालू। इससे इमेज दिखाकर भी प्रश्न बन सकता है। ये प्रश्न इस तरह से भी बन सकता है कि इमेज में दिखाकर भी क्वेश्चन किस तरह से बनेगा, तो इस बच्ची का संबंध किससे है, ये भी क्वेश्चन बन सकता है। ये ना देकर ये कुछ हटा दिया जाएगा, इसे डिलीट कर दिया जाएगा या फिर ढक दिया जाएगा और बता दीजिए क्वेश्चन रहेगा कि इस बीच इमेज में दिखाई गई बच्ची का संबंध किससे है, तो ऑप्शन में सारे कुछ रह सकते हैं। तो उसमें से 2022 का मैस्कॉट ये भी ऑप्शन में रह सकता है, या पेरी द बुल कुछ भी हो सकता है ऑप्शन में, सारे ऑप्शन को दिखाना है, याद में रखना है। और एक क्वेश्चन यहाँ ये भी बन सकता है कि इस बच्ची का फोटो दिखाया जाएगा, इसे ढक दिया जाएगा कि हाथ में लिया गया, हाथ में ली हुई तस्वीर में क्या है, ये भी दिखाया जाएगा, छिपी हुई तस्वीर क्या है। तो ऑप्शन में ये हो सकता है शुभंकर, कुछ भी ऑप्शन में हो सकता है। इस तरह से प्रश्न बन सकते हैं, इसे भी ध्यान में रखना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी से रिलेटेड मैस्कॉट से संबंधित और भी। अच्छा ये है एक, ये बर्मिंघम का फ्लैग है, बर्मिंघम का ये फ्लैग है जो बुल तो पेरी द बुल बनाया गया है, उसकी जो डिजाइन लिया गया, ये जो, जो बर्मिंघम का फ्लैग है इसके जो बुल का डिजाइन है, ये जो बुल का डिजाइन है यहीं से इसे लिया गया है, बुल के डिजाइन से ही। ये कंप्लीट हम लोग देख लिए कहाँ से लिया गया, ये भी समझ में आ गया है। चलिए देखते हैं थोड़ा नेक्स्ट स्लाइड पे। तो नेक्स्ट स्लाइड में देखिए इंडियन रेलवे का, इंडियन रेलवे का शुभंकर क्या है? तो भोलू, जो कि एक हाथी है, भोलू नाम है, जो कि एक हाथी है रेलवे स्टेशन मास्टर के रूप में। और रेलवे शुभंकर का डिजाइन किसने किया था, यह प्रश्न बन सकता है। तो national institute of design Bangalore इसका डिजाइन किया था। तो रेलवे मैस्कोट का design national institute of design Bengaluru द्वारा किया गया था 2002 ईस्वी में। 2002 ईस्वी में किया गया था और इसे लागू किया गया था, यहाँ 30 हो गया है, 2023 होगा, यहाँ पे 2023 होगा, ये गलती सॉरी 2003 होगा, 2003 होगा, यहाँ पे 2030 हो गया, गलती से बाय मिस्टेक प्रिंट हो गया है, 2003 होगा। 2003 में रेलवे के 150 वर्ष पूरा होने पर इसे लागू किया था, स्वीकार किया गया था, भोलू हाथी को शुभंकर के रूप में इसे अपनाया गया था। और रेलवे की शुरुआत कब हुई थी ये लोग आप सभी जानते हैं, सोलह सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन को। तो अठारह सौ तिरपन में वन फिफ्टी अगर ऐड करते हैं तो दो हज़ार तीन आता है। तो यहाँ अठारह सौ तिरपन में शुरू किया गया था, शुरू हुई थी रेलवे में भारत में शुरुआत, जो कि मुंबई से थाने के बीच चली थी पहली रेल, ये तो आप सभी जानते हैं, थर्टी फोर किलोमीटर ये चली थी पहली रेल। दो हज़ार तीन में, दो हज़ार तीन में भोलू हाथी को शुभंकर के रूप में रेलवे द्वारा स्वीकार किया गया था। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। और ये भी ध्यान ध्यान में रखना है थोड़ा, ये भी मेरे पास इंफॉर्मेशन था तो ये भी मैं शेयर कर रहा हूँ आप लोगों के साथ। दिल्ली मेट्रो का शुभंकर जो है मैत्री है, और मैत्री में आप लोगों ने देखा होगा एक छोटी सी बच्ची है नीले ड्रेस में हाथ जोड़कर खड़ी है, तो छोटी बच्ची यह मैत्री, इसका के नाम मैत्री है। और ये भी कहा जाता है इस बच्ची का जो जन्म हुआ है, हुआ है मेट्रो में ही हुआ है, दिल्ली मेट्रो में जन्म लेने वाली पहली बच्ची थी ये, जिसका के नाम मैत्री है और उसे ही शुभंकर बनाया गया है। तो ये प्रश्न भी बनता है। चलिए देखते हैं next question. Next question Asia cup से है, जो भी थोड़ी छोटी सी जानकारी है। एशिया कप 2023 का आयोजन किस फॉर्मेट में होगा? 2023 में जो आयोजन होगा एशिया कप का, वो किस फॉर्मेट में होगा? Option A one day format, option B T twenty format, option C test format, option D sixty sixty format. तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा option A one day format, यानी कि फिफ्टी फिफ्टी फॉर्मेट। यहाँ ऑप्शन में फिफ्टी फिफ्टी भी हो सकता है, तो फिफ्टी फिफ्टी फॉर्मेट में होगा दो हज़ार तेईस, दो हज़ार तेईस एशिया कप जो खेला जाएगा। इसका आयोजन कहाँ होगा? तो इसका आयोजन होगा 2023 का आयोजन होगा पाकिस्तान में। पाकिस्तान में 2022 का भी आयोजन पाकिस्तान में होने वाला था, परंतु वहाँ प्रॉब्लम होने के कारण फिर इसे यूएई में ट्रांसफ़र कर दिया गया है, कर दिया गया था। तो 2023 का जो संस आयोजन होगा वह सोलहवां संस्करण होगा, एशिया कप का सोलहवां संस्करण होगा, जिसका आयोजन पाकिस्तान में होगा। और एशिया कप का मुख्यालय कहाँ है? तो एशिया कप का मुख्यालय श्रीलंका के कोलंबो में है। और एसीसी, ये फुल फॉर्म भी बन सकता है, ACC जिसका कि फुल फॉर्म होता है एशियन क्रिकेट काउंसिल। इसी ये आयोजन करता है एशिया कप का। एशिया कप का आयोजन एसी ए सी सी के हाथों में होता है। इसका full form Asian cricket council है, जिसे कि हिंदी में एशियाई क्रिकेट परिषद कहा जाता है। और जो 2022 में आयोजन हुआ यह पंद्रहवां संस्करण था, जिसका कि आयोजन यूएई में हुआ है, यूनाइटेड अरब अमीरात में हुआ है, जिसके कि विजेता टीम जो है श्रीलंका रही है, वो विजेता टीम पाकिस्तान रही है। श्रीलंका टीम ने पाकिस्तान को तेईस रनों से हराकर इस एशिया कप को जीत लिया है। और यह टी ट्वेंटी फॉर्मेट में हुआ था। 2022 का जो पंद्रहवां संस्करण था, ये टी ट्वेंटी फॉर्मेट में आयोजन हुआ था। ये जानकारियाँ आप लोगों को कैसी लगी और कितनी इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इस तरह के और भी क्वेश्चन मैं लाने की कोशिश करूंगा, कोशिश करूंगा कि मैं अब कंटिन्यू रहूं आप लोगों के साथ। इसी आशा और उम्मीद के साथ मिलते हैं फिर नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, धन्यवाद।